हाँ जी, तो आज की क्लास में हम जो स्टडी करने जा रहे हैं इनवर्स मैट्रिक्स मेथड, कि मैट्रिक्स को जो इनवर्स करते हैं, इनवर्स मैट्रिक्स हम कैलकुलेट करते हैं, उसका मेथड क्या है। तो डियर स्टूडेंट, दो मेथड है हमारे पास में। फर्स्ट मेथड है हमारे पास में मैट्रिक्स इनवर्स मेथड, क्लियर है? तो सबसे पहला क्वेश्चन है सर, ये मैट्रिक्स इनवर्स मेथड क्या है? तो आइए एक लीनियर इक्वेशन, तीन हम लीनियर इक्वेशन ले रहे हैं और उस लीनियर इक्वेशन में तीन वेरिएबल है एक्स वाई एंड जेड, जैसा कि आप अपने सामने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। तो इनवर्स मैट्रिक्स मेथड की हेल्प से हम इन लीनियर इक्वेशंस में जो तीन वेरिएबल है एक्स वाई एंड जेड, इन तीनों वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स जस्ट इसके बाद ही है और वहां पर आपको एक्स एंड वाई और जेड की आपको वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। तो इसलिए आपको सबसे उससे पहले टॉपिक को अच्छे से समझना है, अच्छे से करना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि तीन लीनियर इक्वेशंस आपके पास में है और थ्री वेरिएबल्स में है X Y Z. For example अगर आप देखें तो मैं यहां पर इस चीज को थोड़ा सा लिख सकता हूं। क्वेश्चन कैसे होगा ये तो मैं आपको डायरेक्शन दूंगा, बिल्कुल मैं खुद आपके साथ साथ करवाऊंगा, सब कुछ आप पे नहीं छोड़ सकता। मुझे पता है आप कर लेंगे, इसलिए पहला मौका मैं जरूर आपको दूंगा। अब मुझे ये भी पता है कि आप नहीं कर पाओगे, तो इसलिए दूसरा मौका मैं अपने आप को दूंगा, समझे बच्चे? चलिए आइए सवाल पर आते हैं। देखिएगा मेरे पास में जो एक इक्वेशन है वो है x, x plus y, ये तो बहुत पतला हो गया भैया, आपको दिखेगा भी नहीं फोन में जो बच्चे देख रहे हैं। X plus y plus z equals to five, ठीक है जी। और दूसरे इक्वेशन आपके पास में two x plus y minus z equals to two, और थर्ड इक्वेशन आपके पास में है two x minus y plus z equals to two. Clear है जी? तो आपके पास में यहां पर तीन इक्वेशन है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखते हैं तो आप यहां पर एक काम कर सकते हैं, क्या कि हर वेरिएबल का कॉफिशिएंट, कॉफिशिएंट क्या होता है, जो x है उसके आगे क्या है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं कॉफिशिएंट बोलते हैं उसको हम, ठीक है। जो जिसका जैसा साइन है उस साइन के साथ आपको कॉफिशिएंट लिख लेना है। फॉर एग्जांपल मैं इक्वेशन फर्स्ट का कॉफिशिएंट लिख रहा हूं, एक्स के आगे क्या है, कुछ भी नहीं है, और जिसके आगे कुछ भी नहीं होता उसके आगे वन होता है, तो यहां पर मैं लिखूंगा वन। वाई के आगे क्या है, वाई के आगे यहां पर कुछ भी नहीं है मतलब कि एक है, एंड जेड के आगे कुछ भी नहीं है तो एक है। मेरी बात समझे? एंड सेकंड इक्वेशन में अगर मैं देखता हूं तो एक्स का कॉफिशिएंट क्या है, टू, एंड वाई का आगे कुछ नहीं तो मतलब वन कोफिशिएंट है, जेड के आगे कुछ भी नहीं तो मतलब वन, बट साइन के साथ में लिखना है उसको, ये माइनस है तो फिर आप माइनस का वन लिखेंगे यहाँ पर, बात समझे, क्लियर है। प्लस का साइन किसी संख्या के आगे लगाओ या नहीं लगाओ आपकी मर्जी है, लेकिन माइनस का साइन है तो वो आपको लगाना पड़ेगा, इसलिए मैंने ऊपर प्लस का नहीं लगाया, यहाँ पर मैंने माइनस का साइन यूज किया है। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो क्या आ गया टू, और वाई का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पर माइनस वन एंड जेड का कोएफिशिएंट क्या है वन। मेरी बात समझे, मैंने क्या करा सीक्वेंसली जैसे दिया हुआ था वैसे ही मैंने सबका रो वाइज क्या कर गया, मैं इनमें कोएफिशिएंट लिख लिया मैंने, क्लियर है। अब यहाँ से अब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ क्या कि तीन ही तो वेरिएबल है एक्स वाई जेड, उसको मैंने वर्टिकली लिख रहा हूँ, एक्स मतलब सिंगल कॉलम में वाई और जेड। ये मैंने क्या करा, ये तीन वेरिएबल को मैंने सिंगल कॉलम में वर्टिकली यहाँ पर मैंने एक्स वाई जेड इस तरीके से लिखा। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आया होगा कि सर आ, ये लिखने का तरीका क्या है, आपने एक्स वाई जेड को ऐसे ही लिखा है, आपने एक्स वाई जेड को ऐसे क्यों नहीं लिखा। सवाल आपका ये भी हो सकता है यहाँ पर, क्लियर है। आपके मन में सवाल ये भी हो सकता है कि सर क्या आपने ऐसे करा कि इसमें से एक्स कॉमन ले लिया, इसमें से वाई कॉमन ले लिया, इसमें से आपने जेड कॉमन ले लिया। नहीं, अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो तीनों में से ऐसा कुछ भी नहीं है, क्लियर है जी। ये मैं बताता हूं आपको ये क्यों करा ऐसा। बच्चे एक बार बताइए, आपको मल्टीप्लाई करना सिखाया है, आपको पता है कि ये इस, इसका जो क्या है, ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, मेरी बात समझे, क्लियर है। और यहां पर आपका जो मैट्रिक्स है वो क्या है, थ्री क्रॉस वन का मैट्रिक्स है आपका। चलिए अगर मैं इसको आपको कहूं आप मल्टीप्लाई करें तो आप कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, आप क्या करेंगे, पहले आप रो से शुरू होंगे और इसके कॉलम को आप खत्म करेंगे। तो वन इंटू एक्स, तो क्या करोगे आप, एक्स देन प्लस, पहले पूरा का पूरा कॉलम फिनिश होगा तब तक प्लस चलता रहेगा, वन इंटू वाई तो वाई और फिर वन इंटू जेड तो प्लस जेड। अब आगे इसका रो तो है ही नहीं, आ, आगे सॉरी आगे एक्स्ट्रा कॉलम तो है ही नहीं, जो मैं आगे लिखूंगा वहीं पे स्टॉप हो गया, मेरी बात समझे। सिमिलर ऐसे लिखूंगा तो क्या होगा, ये टू एक्स हो जाएगा, ये वन इंटू वाई तो आपका ये प्लस वाई, और उसी तरीके से माइनस वन इंटू जेड, तो प्लस करूंगा तो माइनस का जेड ही हो जाएगा। तो अब आप देखिएगा एज इट इज आप उन चीजों को अचीव कर पा रहे हैं जो आपके पास में यहां पर था, मल्टीप्लाई करने पर अचीव कर पा रहे हो। इसी तरीके से आपके पास में क्या हो जाएगा, ये ये two x minus y and plus z. अब बताइए जो यहाँ का फ्रेम अगर आप देखो और ये फ्रेम देखो एज इट इज आया, इसलिए मैंने एक्स वाई जेड को किसमें लिखा, कॉलम वाइज, जिससे कि मल्टीप्लाई करने के बाद वापस मैं उसी स्टेज पर आ जाऊं। तो अगर मैं इसको ऐसे लिख देता हूं तो बताइए मेरे क्वेश्चन पे कोई इंपैक्ट पड़ा? ऐसे लिख देने से मेरे क्वेश्चन पे कोई इंपैक्ट पड़ेगा या मेरा क्वेश्चन वही रहेगा, उसी प्लेस पे लिखेगा। मैं आठ को चार गुना दो कर दूं, क्लियर है। इसका मतलब ये नहीं कि मैंने सवाल बदल दिया, वो आठ ही है। तो उसी तरीके से मैंने इसको ऐसे लिख दिया तो सवाल वही है अभी भी, क्लियर है। और इक्वल्स टू क्या है, जो इक्वल में है तो भैया उसको इक्वल में तो करेंगे फाइव टू एंड टू, क्लियर है जी। ये भी मैंने क्या करा, एक मैट्रिक्स में मैंने डाल दिया, मेरी बात समझे। अब सबसे पहले आप इस बात को भी समझिएगा साथ साथ कि ये आपके पास में बच्चे क्या हो गया, इसको मैं कहता हूं ए मैट्रिक्स, ठीक है, इसको मैं कह देता हूं कैपिटल एक्स मैट्रिक्स, मेरी बात समझे, और इसको मैं कह देता हूं बी, तो आप एक बात देखेंगे कि मुझे यहाँ पर बेसिकली किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स मैट्रिक्स की अगर मैं वैल्यू फाइंड कर लूँगा तो इसका मतलब ये है कि आपने जो है मैट्रिक्स इक्वल जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था पहले, अगर मैं इसकी वैल्यू फाइंड कर लूँगा इस मैट्रिक्स की, तो जो एक्स के इक्वल है वो एक्स की वैल्यू आ जाएगी, जो वाई के इक्वल है वाई की वैल्यू, और जो जेड के इक्वल होगी वो जेड की वैल्यू आ जाएगी। तो बच्चे यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, तो मेरे पास में क्या है, मेरे पास में a into x equals to क्या आ गया, बी आ गया, और मैं एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू निकालूँगा तो ए क्या हो जाएगा, one upon A into B हो जाएगा। बताइए, गणित का साधारण सा नियम है, गुणा को अगर बराबर को उधर लेके जाओगे तो भाग हो जाएगा, तो भाग हो गया। अब आप गणित का ये नियम भी जानते हैं कि आपका जो भी चीज को अगर उसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पोजीशन चेंज करते हो तो उसका पावर जो है वो नेगेटिव हो जाता है। जैसे कि पावर यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, बट अगर आप इसको न्यूमरेटर में लेके जाओगे तो यही पावर फिर आपका साइन चेंज, पावर का साइन चेंज हो जाता है, और ये क्या हो गया, इंटू बी। इसका क्या मतलब है, इस बात का क्या मतलब है बच्चे, इस चीज का ये मतलब है कि आप सिर्फ और सिर्फ ए इनवर्स मैट्रिक्स निकाल लीजिए, उसके बाद उसको बी मैट्रिक्स से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो रिजल्ट आएगा वो आपका एक्स की वैल्यूज रिप्रेजेंट करेगा। आइए करते हैं इसको जरा। अब आपके पास में ए मैट्रिक्स है, अब ए मैट्रिक्स क्या है आपके पास में, जरा उस मैट्रिक्स को हम लेते हैं जी, सवाल तो थोड़ा जाएगा ही जाएगा लंबा। अब आपके पास में ए, आपके पास में ए मैट्रिक्स क्या है, तो ए मैट्रिक्स आपके पास में है बच्चे one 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 two one minus one two minus one and one. मैं ए इनवर्स निकाल रहा हूं, तो ए इनवर्स निकालने के लिए पहली रिक्वायरमेंट तो ये है कि मैं क्या निकालूं, इसका डिटर्मिनेंट्स निकाल लूं, ठीक है जी। तो आइए मैं यहीं पर साइड में, चलिए यहीं पर निकाल लेता हूं मैं ए डिटर्मिनेंट्स। तो ए डिटर्मिनेंट्स निकालें कैसे, वन और यहाँ पर मेरे पास है one minus one and minus one और आपका वन आ गया, क्लियर है जी। और उसके बाद माइनस वन, देन फिर से अगेन मैं ये करूँगा तो क्या आ जाएगा, two two minus one and one, clear है जी। और उसके बाद मैं फिर प्लस वन करूँगा, देन इसको सॉल्व करता हूँ मैं, तो मेरे पास में क्या आ जाएगा यहाँ पर two two one and minus one. मेरी बात समझे, सॉल्व करते हैं इसको हम डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए कैलकुलेट करने के लिए। तो ये क्या हो गया, वन एंड माइनस, तो ये मेरे पास में माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस वन हो जाएगा, तो वन, क्लियर है जी। और माइनस वन और सॉल्व करेंगे तो टू एंड ये माइनस टू, तो ये प्लस का टू हो जाएगा। कैलकुलेशन करके बता रहा हूँ मैं, चलिए एक एक चीज़ बता देता हूँ, बच्चे कई बार ना कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर कैसे मल्टीप्लाई कर रहे हो। वन है तो ये मेरा वन हो गया, माइनस का साइन, तो ये क्या हो जाएगा minus one into minus one, clear है। ये माइनस वन, ये two minus and minus two, clear है, एंड प्लस वन आपका माइनस का टू हो गया एंड माइनस का टू हो गया, क्लियर है जी। सॉल्व करते हैं इसको हम, तो determinants of A equals to क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपके पास में वन और यहाँ पर मेरे पास में वन माइनस वन हो जाएगा एंड माइनस वन और ये मेरे पास में टू प्लस टू हो जाएगा और प्लस वन और ये मेरे पास में माइनस फोर हो जाएगा। तो determinants of A equals to क्या हो जाएगा? ज़ीरो एंड आपके पास में two two four minus four and ये मेरे पास में हो जाएगा माइनस का फोर, तो डिटर्मिनेंट्स क्या हो जाएगा? माइनस का एट। पहले बताइए आपको ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, ये बात क्लियर है आपको? तो डिटर्मिनेंट्स निकाल लिया है। चलिए मैं नेक्स्ट पेज पे लेकर के जा रहा हूँ इसी को और फिर मैं यहाँ पर जो है ए इनवर्स मैट्रिक्स में यहाँ पर कैलकुलेट करूंगा। चलिए ए मैट्रिक्स क्या है मेरे पास में, जरा देखेंगे। ए मैट्रिक्स मेरे पास में है वन वन वन, ठीक है जी। हम्म। क्या है मेरे पास में? One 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 two one minus one two one and minus one and two minus one and one, two minus one and one, ये मेरे पास में। तो मैं ए इनवर्स कैलकुलेट करने के लिए पहले क्या निकालूंगा? माइनर निकालूंगा। माइनर में क्या निकालूंगा? वन वन, तो वन वन निकालूंगा तो मेरे पास में क्या रहने वाला है? One minus one and minus one and one. Clear है? जिसकी वैल्यू मैं डायरेक्ट करूंगा, ठीक है, मैं ऑलरेडी बहुत प्रैक्टिस करवा चुका हूँ। वन गुणा कर देंगे, देन ये मेरे पास में आ जाएगा one and minus one. Clear है? तो माइनर क्या आ गया? जीरो आ गया। उसके बाद फिर मैं एम वन टू निकालूंगा, एम वन टू निकालूंगा तो मेरे पास में क्या क्या रिजल्ट रहेंगे? Two two minus one and one. Already practice कर चुके हैं तो बताना नहीं कि कौन सा रो जाएगा एंड कौन सा कॉलम जाएगा। ऑलरेडी हमने इस पर डिस्कशन अच्छे से किया है, पिछली क्लासेस सारी आप देखें एक बार। तो सॉल्व करेंगे यहाँ पर हम, तो क्या आएगा मेरे पास में? टू एंड माइनस, और ये मेरे पास में माइनस टू, इट मीन्स क्या आ जाएगा? फोर मेरे पास में आएगा। और इसी तरीके से मैं एम वन थ्री निकालूंगा, तो एम वन थ्री निकालूंगा तो मेरे पास में जो रहेगा वो two two one and minus one रहेगा। सॉल्व करते हैं तो minus two and minus two, तो क्या रहेगा? माइनस फोर रहेगा। क्लियर है? इसी तरीके से मैं यहीं पर इसी के नीचे इसका कोफैक्टर ले देता हूँ, one one and one two and one three cofactor. तो जो इवन है जिसका सम उसको तो नो चेंज रहेगा, जिसका ओड है वहां पर उसका उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये माइनस का फोर हो जाएगा। ये तो आपका इवन है तो ये नो चेंज रहेगा। ठीक है, चलिए इसी तरीके से हम क्या निकालेंगे अब यहाँ पर M two one, M two two and M two three. चलिए एम टू वन अगर हम निकालते हैं, अगर हम सेकंड में जाते हैं यहाँ पर तो टॉप के और बॉटम के वही प्रोसेस चलेगा, इधर के दो, आखिरी के दो, साइड के दो। लेकिन जब अगर आप बीच में आते हो तो फिर आपके ऊपर और नीचे वाला चलेगा, बट बीच वाला गायब हो जाएगा। तो ये क्या लिखूंगा मैं इसको, one minus one and one and one. Solve करेंगे अगर इसको तो ये क्या आएगा मेरे पास में, वन एंड प्लस वन हो जाएगा ये, और ये टू हो जाएगा क्योंकि माइनस होता ना बीच में, तो ये आपका माइनस एंड माइनस प्लस हो गया, प्लस वन हो जाता तो आपका ये टू हो जाएगा।
और इसी तरीके से हम करेंगे यहाँ पर तो मेरे पास में जो रहेगा वो रहेगा one two one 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 two one one. Solve करेंगे यहाँ पर तो वन माइनस टू तो ये मेरे पास में माइनस वन रहेगा। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर मेरे पास में क्या रहने वाला है, अगर मैं टू थ्री पर जाता हूँ तो one two one minus one one two one minus one, तो ये क्या हो रहेगा मेरे पास में, मल्टीप्लाई करेंगे minus one and minus two, तो ये भी मेरे पास में क्या रहेगा, माइनस वन रहेगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे बताएँ जरा। क्लियर है? किसी बच्चे को कोई डाउट तो प्लीज़ जरूर पूछे। माइनस सॉरी माइनस थ्री होगा। क्लियर है जी, minus one and minus two तो माइनस थ्री हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर हम। तो यहाँ पर मैं साथ साथ कोफैक्टर भी लिख देता हूँ बच्चे। कोफैक्टर क्या है, C two one, C two two and C two three बेटा। तो आइए जरा चेक करते हैं हम, सी टू वन मेरे पास में क्या रहने वाला है, सी टू वन मेरे पास में रहने वाला है, ऑड है तो भैया साइन जरूर चेंज करूंगा तो माइनस का टू हो जाएगा, इवन है तो भैया कुछ भी नहीं एज it लिख लूंगा, ऑड है तो जरूर चेंज करूंगा तो ये मेरे पास में प्लस का थ्री हो जाएगा। बात समझे। अब आइए, अब हम यहाँ पर कैलकुलेट करने जा रहे हैं क्या, हम निकालने जा रहे हैं minor three one, minor three two and minor three three. Clear है जी। अब सबसे नीचे वाले पे अगर हम आ गए हैं तो हम ऊपर के दो लेके चलेंगे, तो one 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 minus one, solve करेंगे इसको तो क्या आएगा, minus one and minus one तो माइनस का टू। क्लियर दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं, नहीं दिख रहा है तो हमारे पास में बिल्कुल पेज को हम एडजस्ट कर सकते हैं। हम्म, बहुत अच्छा स्पेस मिला है हमें अब। हाँ जी, यहाँ पर देखेंगे हम तो हमारे पास में थ्री टू, तो थ्री टू में क्या यहाँ पर देखिएगा माइनस वन आया और ये माइनस वन तो माइनस का टू हो गया, लिख देता हूँ मैं फिर भी माइनस का वन, ये मेरे पास से मल्टीप्लाई करा तो माइनस वन, तो यहाँ पर क्या आया माइनस का टू आया। और इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ इस मैट्रिक्स की तो मेरे पास में क्या रहने वाला है, one two one two one and minus one. Solve करेंगे इसको तो क्या आएगा one minus one and minus two, तो माइनस का थ्री यहाँ पर देखने को मिलेगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्योंकि मैं थ्री टू ले रहा हूँ तो ये भी जाएगा और ये भी जाएगा, तो one two one minus one रहेगा, one two one minus one रहेगा, ठीक है जी। और इसी तरीके से अगर मैं लेता हूँ तो मेरे पास में क्या रहने वाला है one two and one one, तो सॉल्व करेंगे one minus two equals to minus one. इसी का मैं कोफैक्टर लेता हूँ, cofactor three one, cofactor three two and cofactor three two three three. आइए इसको ज़रा हम करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास में, इवन है तो नो चेंज, हाँ ओड है जरूर चेंज करूंगा, माइनस थ्री तो प्लस थ्री, और इवन है तो नो चेंज माइनस वन। आइए अब यहाँ पर मैं एडजेसेंट ऑफ ए लेता हूँ, क्योंकि आपको इनवर्स मैट्रिक्स निकालने का तरीका है, पता है क्या होता है, बताइए जरा। Adjacent of matrix divided by in जो है determinants of same matrix. Clear है जी। तो यहाँ पर मैं इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स निकाल रहा हूँ, जो कि कैसे होगा, one by determinants of A and Adjacent of A matrix. मेरी बात समझे नहीं समझे? क्लियर है? तो आइए, तो यहाँ पर मैं ए इनवर्स निकालने जा रहा हूँ। तो ए इनवर्स कैसे निकालूंगा? तो सबसे पहले वन अपॉन एट जो कि माइनस का आएगा, ये रहा आपका डिटर्मिनेंट्स मैंने ले लिया, और यहाँ पर आपका एडजेसेंट तो क्या रहेगा मेरे पास में zero minus four and minus four, minus two minus one and three और minus two three and minus one. बाद में करते रहेंगे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, क्या कहीं जा थोड़ी रहे। ये आपको बात समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए जरा, ये बात बताओ आपको समझ में चीज़ें आई हैं? ठीक है, समझ में आपको ये चीज़ें आ चुकी हैं इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स। अब देखिएगा मैंने क्या आपको बताया था यहाँ पर, यहाँ पर मैंने आपसे ये बताया था कि inverse of A matrix multiply by B, ठीक है। तो आइए इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स लिख लेते हैं हम एक बार, अगले पेज पर नया पेज लेते हैं। इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स क्या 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 बताया मैंने आपको? X equals to, x equals to inverse of A matrix and multiply by B, ठीक है जी। And x equals to inverse of A matrix क्या है मेरे पास में? Zero minus two and two, minus one by eight, zero minus two and two, minus two and minus two. हाँ जी, अब क्या है मेरे पास? Minus four minus one and three, minus four minus one and three, minus four three and minus one, minus four three and minus one. मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? और इनटू बी, बी क्या है जरा बताइए, बी मेरे पास में क्या है? तो मेरे पास में बी मैट्रिक्स क्या है, वो उससे पीछे मैंने लिखा हुआ है, बी मैट्रिक्स है five two two, five two two. Clear है जी? समझ रहे हैं साथ साथ चीज़ों को? तो साथ साथ क्लासेस लेंगे ना, क्योंकि क्या होता है कि रिकॉर्डेड क्लासेस देखना और लाइव क्लासेस देखने में फ़र्क होता है। क्या फ़र्क होता है मैं आपको बताता हूँ। खैर पढ़ा तो वहाँ पर भी मैं सेम यही चीज़ रहा हूँ जब रिकॉर्डेड देखोगे तो। बच्चे रिकॉर्डेड क्लास है ना, इकट्ठी होती होती इकट्ठी हो ही जाती है, कभी पढ़ा नहीं जाता है। मेरी बात समझे? जैसे कि मान लीजिए आप लोग तो बहुत एक्सपीरियंस स्टूडेंट हैं और फोर्थ सेमेस्टर में आप लोग हैं और इतने एक्सपीरियंस भी हैं, और जरूरी नहीं सिर्फ फोर्थ सेमेस्टर वाले क्लासेस देख रहे हैं, हर सेमेस्टर वाले क्लास देखते हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग जगह पर ये सिलेबस रहता है। तो यहाँ पर आप लोगों के पास में कम से कम तो मैं मान के चलता हूँ कि आपके पास में बारह साल का पढ़ाई का एक्सपीरियंस है। तो बारह साल के एक्सपीरियंस के बिहाफ पर जैसे कि कभी भी एक तारीख नहीं आता है पढ़ाई के नाम पर। जैसे मान लीजिए कि आपने आज सोचा कि यार मुझे पढ़ना चाहिए और आपने दिन देखा शुक्रवार, सोचा यार शुक्रवार का दिन है, सर ये संडे के बाद तो मंडे आ रहा है, तो मंडे से हम जो है अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। दो दिन चलो छोड़ो, मंडे से लग के पढ़ेंगे, टाइम टेबल बना लिया, मंडे से पढ़ेंगे। अब आया सोमवार, और सोमवार को गलती से लेट उठ गए, और लेट उठे नहाए वगैरह, और देखा तो एक दो बज गया, और उसके बाद वो दिन आ गया जब आपको पढ़ना पड़ेगा। आप हो गए थोड़े से डिप्रेशन में चले गए, आप चले गए बाहर।
अब शाम हो ही गई है, अब मंडे से क्या, अब ट्यूसडे, कल तो मंगलवार है, भगवान का दिन है, कल तो हम अच्छे से सुबह से उठ करके अच्छे से पढ़ाई करेंगे, कल से बिल्कुल डिसिप्लिन में चलेंगे। मंगलवार भी निकल गया आपको, और अब फिर आपने देखा यार आज मंगलवार आ गया मेरे पास में और तारीख है पच्चीस, तो एक तारीख से पढ़ेंगे, क्लियर है। और फिर एक तारीख करते करते फिर आप अक्टूबर पे आ जाते हैं, अक्टूबर में कहते हैं फिर यार एक जनवरी से नया साल से पढ़ेंगे, और नया साल को तो न्यू ईयर बनाना है ना। फिर वही सिलसिला बारह साल से बताइए आपके जीवन में ये चीज़ रिपीट हो रही है या नहीं हो रही है, बताइए। तो जिस तरीके से आपका सोमवार, आपका एक तारीख, आपका नया साल आपके जीवन में कभी आया नहीं है पढ़ाई के नाम पर, वैसे ही रिकॉर्डेड क्लासेस को देखना एक चैलेंज हो जाता है। मुझे मालूम आप जरूर देख लेते हैं, क्लियर है। तो उस तरीके से बच्चे जो वीओडी में है ना, आपका टेंशन ही रहता है। जो वीओडी में बैठा हुआ बच्चा उसको क्लास देखनी है और आप साथ साथ क्लास खत्म कर दोगे, ये फर्क पड़ता है। क्लियर है। चलिए जी, x इक्वल्स टू यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे, तो आइए इसको हम कर ही देते हैं माइनस एट और हम इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है जी। भैया मल्टीप्लाई करना सिखाया है, बोलो हाँ या ना, बोलो। चलिए जीरो इंटू फाइव जीरो, अब करेंगे plus minus two into two minus four and minus two into two plus करके माइनस फोर, ठीक है। अब minus four into five minus का ट्वेंटी, प्लस तो मैं करता ही हूँ, माइनस वन इंटू टू मैं सिखा चुका हूँ आपको ऑलरेडी, तो मुझे इतनी टेंशन नहीं है अभी। थ्री इंटू टू तो प्लस का सिक्स, इसी तरीके से minus four into five minus का twenty and three into two six plus का, और इसी तरीके से ये मेरे पास है माइनस टू। क्लियर है जी। आइए सॉल्व करते हैं। माइनस वन बाई एट और मैट्रिक्स के अंदर क्या आया, ये माइनस चार और ये माइनस चार, तो बच्चे ये माइनस का आठ आया, बात समझे। और इसी तरीके से सॉल्व करते हैं, ये मेरे पास में माइनस का बाईस हो गया और प्लस का ये मेरे पास में हो गया छः, तो माइनस का सोलह, ठीक है। और यहाँ पर मेरे पास में हो गया चौबीस, चौबीस में छः गया अट्ठारह, माइनस का अट्ठारह, नहीं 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 माइनस बाईस, बाईस में से छः गया तो सोलह होगा ये, ठीक है। ये हो गया माइनस बाईस, बाईस में से आपका गया तो माइनस का सोलह। अब आइए इसको एंटर करते हैं अंदर, तो अंदर करके डिवाइड करेगा, सभी एलिमेंट को डिवाइड करेगा, तो ये तो माइनस माइनस कट जाएगा, तो क्या बचेगा अंदर जाकर के, अंदर ये वन होगा, यहाँ पे जाएंगे तो फिर क्या कर देगा, दो बचेगा, यहाँ आएंगे क्या करेगा, ये दो बचेगा, तो ये मेरे बच्चे एक्स हो गया। तो और एक्स मैट्रिक्स क्या थी आपकी, बताइए जरा, एक्स मैट्रिक्स क्या थी आपकी, एक्स मैट्रिक्स क्या थी आपकी, यहीं पे कर देता हूँ मैं थोड़ा। एक्स मैट्रिक्स क्या थी आपकी, X Y and Z equals to क्या आया आपका, one two and two. It means X equals to क्या है वन, वाई इक्वल्स टू क्या है आपका टू, ये हमने पहले ही पढ़ लिया था, एंड जेड इक्वल्स टू क्या है आपका टू। ये आपका करेक्ट आंसर है। और आपने मैट्रिक्स इनवर्स मेथड के का इस्तेमाल करते हुए आपने लीनियर इक्वेशंस के जो वेरिएबल्स हैं आपने उन वेरिएबल्स की आपने वैल्यूज को फाइंड कर लिया। क्लियर है जी? Sir two one minus two होगा, देख लेते हैं भैया, बिल्कुल चेक करेंगे। टू वन माइनस टू होगा, कहाँ है two one minus two, minus two ही लिखा है मैंने तो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ गड़बड़ तो नहीं कर दी हमने, करा तो हमने वो ये बिल्कुल भैया टू वन, ये माइनस टू कह रहे हैं आप, चेक कर लेते हैं। नहीं यहाँ तो इसकी अकॉर्डिंग तो ये आएगा, करते हैं माइनस का बीस माइनस का दो, तीन दो छः, यही रहेगा आपका। क्लियर है? हाँ बिल्कुल, आप अपने डाउट्स भी जरूर पूछें। हाँ जी, तो अब क्रैमर्स डिटर्मिनेंट्स मेथड, सेम चीज, सेम आंसर आता आएगा, डिफरेंट बिल्कुल भी नहीं आएगा, लेकिन एक अलग मेथड की मैं बात कर रहा हूं कि एक अलग मेथड से आप कैसे सेम क्वेश्चंस भी आप ले लीजिए, सेम वैल्यूज ही आएंगे, लेकिन हमारे पास में दो मेथड है लीनियर इक्वेशंस के वेरिएबल्स की वैल्यूज को फाइंड करने के लिए, दो मेथड है। आपको इनवर्स जो भी हमने पढ़ा वो हमने क्या पढ़ा, इनवर्स मैट्रिक्स मेथड। क्लियर है? अब हम डिटर्मिनेंट्स मेथड पढ़ने जा रहे हैं। तो डिटर्मिनेंट्स मेथड में क्या होगा, वैसे ही आप बिल्कुल सिमिलर एक काम करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप एक मैट्रिक्स को आप यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है। मैं ये मेथड भी करवा देता हूँ आपको, और इस मेथड के बाद उसका प्रैक्टिस करेंगे आप क्वेश्चंस की। देखिएगा, चलिए जाओ क्विक करते हैं थोड़ा। यहां पर देखिए आप उसी तरीके से आप अपने मैट्रिक्सेस को आप ले लेंगे, दिस वन, एंड आपके पास में क्या आएगा one minus four and minus one. जो वेरिएबल्स हैं उसके जो कोफिशिएंट है वो ले लेंगे विद साइन, प्लस है तो साइन मेंशन करने की नीड नहीं है। Two minus five and two and minus three two and one. Clear है जी, मेरी बात समझे? ये आपका हो गया। और एक मैट्रिक्स तो आपके पास में यहाँ पर है ही, जो कि आपके राइट हैंड साइड में है। वो मैट्रिक्स क्या है आपके पास में, चलिए मैं पूरा लिख ही देता हूँ ना आपको, क्यों जी, एक्स वाई एंड जेड। और एक मैट्रिक्स राइट साइड में आपका क्या है, आपका है 11 39 एंड 1। मेरी बात समझे? तो सबसे पहले आपके पास में यहाँ पर ए मैट्रिक्स क्या है, this one, and X matrix and this one is B matrix. आइए मैं बात करता हूँ ए मैट्रिक्स की। तो ए मैट्रिक्स आपके पास में है 1 2 and minus three minus four minus five and two minus one two and one, ये ए मैट्रिक्स है। तो आइए मैं यहाँ पर क्या निकालने जा रहा हूँ, मैं सबसे पहले डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए मैट्रिक्स निकालूँगा। इसका मैं सबसे पहले क्या करूँगा, डिटर्मिनेंट्स निकाल लूँगा। मेरी बात समझे, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज़ पूछेंगे। तो यहाँ पर मैं डिटर्मिनेंट्स सबसे पहले निकालूँगा और डिटर्मिनेंट्स मैं यहाँ पर निकालने जा रहा हूँ कैसे, वो आपको पता ही है। पहले वन लेंगे, दिस वन, और वन लेने के बाद फिर मेरे पास में minus five two and two one, उसके बाद माइनस का साइन, एंड ये मेरे पास में ऑलरेडी माइनस फोर है यहाँ पर, और उसके बाद मेरे पास में two minus three two minus three and two and one, clear है। एंड उसके पास में हमारे पास में माइनस का माइनस वन, और ये हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो माइनस वन जो है two minus three minus five and two, clear है जी, बात समझे। अब आइए डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए मैट्रिक्स हम निकाल रहे हैं, इसका डिटर्मिनेंट्स निकाल रहे हैं, डी आप बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। चलिए आप ए ही बोल दीजिए। क्या आएगा मेरे पास है one and minus five and minus four, ये प्लस का फोर हो जाएगा फिर मेरे पास में, ये हो जाएगा मेरे पास में टू एंड माइनस और आपके पास में माइनस का सिक्स, और यहाँ पर मेरे पास में माइनस वन और सॉल्व करेंगे तो ये फोर एंड आपके प्लस ये माइनस का आपका पंद्रह, डायरेक्ट ही कर रहा हूँ मैं। तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। हाँ जी, तो यहाँ पर अगर हम सॉल्व करते हैं डिटर्म, इसका डिटर्मिनेंट्स निकाल लेते हैं ए का, तो मेरे पास में क्या आ गया यहाँ पर माइनस नाइन और लिखेंगे यहाँ पर क्या आ गया, ये मेरे पास में प्लस का हो जाएगा सिक्स, तो आठ चौक बत्तीस, और यहाँ पर मेरे पास में माइनस का ग्यारह और ये प्लस का ग्यारह हो जाएगा, ठीक है जी, क्लियर है। तो determinants of A equals to, तो यहाँ दो बचेगा तो ये थर्टी फोर आ गया डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए। पहले आप ये बात समझिए जरा, क्लियर है, क्लियर है बच्चे? किसी बच्चे को डाउट है तो प्लीज़ पूछेंगे, और ज़रूर और ज़रूर पूछेंगे इस बात को।
क्लियर है, बात समझे? तो चलिए इसको आप कुछ भी बोल दीजिए, ए बोल दीजिए, डी बोल दीजिए, फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। हाँ जी, तो अब हम बात करते हैं आगे क्या। अब आप एक नया मैट्रिक्स बनाइए, उसका डिटर्मिनेंट निकालिए, ये मैं वन नाम से बता रहा हूं, ठीक है, क्लियर है। एक नया मैट्रिक्स बनाएंगे आप, और ये मैट्रिक्स आपका आ, कैसे बनेगा वो बता देता हूं मैं। आपका जो है आ, वही आपका जो फर्स्ट जो आपका कॉलम है ना, इसको आप राइट से रिप्लेस कर दें। फर्स्ट कॉलम डिलीट हो जाएगा, eleven thirty nine and one, first delete, बाकी दो कॉलम एज इट इज रहेंगे, minus four and minus five and आपका टू, और इसी तरीके से माइनस वन एंड आपका टू एंड वन। मेरी बात समझे, क्लियर है। अब आइए इसका डिटर्मिनेंट्स निकालते हैं। तो उसी तरीके से आप क्या करेंगे, इलेवन एंड आपका minus five two two one और माइनस, और आपके पास है माइनस फोर, और आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे thirty nine one two and one, और आपका पास में यहाँ पर है माइनस वन, और आप लिखने वाले हैं यहाँ पर thirty nine one and minus five और आपके पास में टू, ठीक है जी। तो आइए डिटर्मिनेंट्स निकाल रहा हूँ मैं। ये पता लगा कैसे करा मैंने, कैसे करा मैंने, मैंने फर्स्ट जो मेरा कॉलम था उसको मैंने राइट से रिप्लेस कर दिया, उसको डिलीट कर दिया, बाकी सेकंड दो कॉलम मैंने एज इट इज रखा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं हम यहाँ पर इलेवन, तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का फाइव एंड माइनस का फोर, क्लियर है जी। और ये प्लस का फोर, और सॉल्व करते तो क्या आ जाएगा, थर्टी नाइन एंड माइनस का two and minus one, solve करेंगे तो क्या आएगा आपका जो है चालीस दूनी अस्सी माइनस दो अठहत्तर एंड प्लस का फाइव, क्लियर है जी। आइए सॉल्व करते हैं। तो मेरे पास में नौ आ गया, ये माइनस का नौ और तो माइनस नाइन्टी नाइन हो जाएगा। मेरे पास में सैंतीस, सैंतीस इंटू चार, क्लियर है। तो तीन चौक एक सौ बीस, सात चौक अट्ठाईस, तो एक सौ बीस और अट्ठाईस एक सौ अड़तालीस, क्लियर है जी, बात समझे। तो अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं, आ, ये तो मेरे पास में माइनस का ही रहने वाला है, अठहत्तर और पाँच आपका जो है एट्टी थ्री, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं determinants this one equals to, तो ये आप मेरे पास में क्या आया, नौ और तीन, इसको ऐड करेंगे नौ तीन बारह और आठ और नौ सत्रह और एक अट्ठारह माइनस का एंड प्लस वन फोर्टी एट। तो determinants of this one is क्या आ जाएगा, बारह में से आठ गया चार, सात में से चार गया तीन, और ये तो मेरे पास में क्या रहेगा जीरो, क्लियर है। तो कितना आया मेरे पास में थर्टी फोर आया जी। बात समझे या नहीं समझे, डी वन क्या आया थर्टी फोर, ये बात क्लियर है आपको, बात समझ रहे हो। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब आपने डी वन निकाला तो आप एक और मैट्रिक्स क्रिएट करो, कैसे क्रिएट करेंगे वो मैट्रिक्स देखिएगा। एक मैट्रिक्स और क्रिएट करने की मैं बात कर रहा हूँ, किसके लिए? डी टू फाइंड करने के लिए। वो वो मैट्रिक्स कैसे क्रिएट होगा उसको देखिएगा आप। वो मैट्रिक्स कैसे क्रिएट करेंगे आप? आप इस बार पहले आपने क्या करा था, फर्स्ट कॉलम को डिलीट करा था। इस बार आप ऐसा करें कि आप बारी बारी, अब आप क्या करें, अब आप सेकंड कॉलम को डिलीट करेंगे, सेकंड कॉलम को, बाकी सब कुछ एज इट इज रखेंगे। तो one two minus three, second column delete हो चुका है, तो क्या बचेगा मेरे पास में? Minus one two and one, second column delete हो चुका है। अब उसका रिप्लेस कौन करेगा? राइट वाला इस बार रिप्लेस कर देगा उसको सेकंड की जगह पे। तो क्या था हमारे पास में? Eleven thirty nine and one, clear है? आइए इसका डिटर्मिनेंट्स निकालते हैं हम। तो determinants of this one is one, this one and thirty nine one two one minus eleven और two minus three and two और वन और प्लस का ये वन, आप सॉरी माइनस का ये वन रहेगा ये तो माइनस वन, और यहाँ पर देखेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास में two minus three and thirty nine and one. ठीक है जी, क्लियर है। थोड़ा सा और छोटा करने की इजाज़त मैं लूँगा आपसे, छोटा नहीं तो ऊपर एडजस्ट हो जाए, हाँ इतना भी बहुत है। हाँ जी सर, तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। तो क्या आएगा मेरे पास में डिटर्मिनेंट्स इसका, तो मेरे पास में डिटर्मिनेंट्स आ जाएगा, यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो खैर एक से कोई फ़ायदा नहीं है। ये उनतालीस माइनस दो माइनस इलेवन माइनस ये दो एंड ये प्लस का छः हो जाएगा, डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, ठीक है जी, माइनस वन और ये मेरे पास में टू और ये उनतालीस तिया एक सौ बीस, एक सौ बीस में घटा दो तीन, एक सौ सत्रह, तो माइनस एक सौ सत्रह। मेरी बात समझेंगे, गुणा करने का सीधा आसान है, मैं उनतालीस उनतालीस तो गुणा कर ही नहीं पाऊंगा, मैं इसको ले रहा हूँ चालीस, तो चालीस तिया, अब चालीस तिया भी नहीं पता तो चार तिया बारह, एक जीरो चिपका दिया, एक सौ बीस। मुझे मालूम है मैंने एक एक्स्ट्रा ले रखा है, वो भी तीन बार एक एक्स्ट्रा गया तो तीन एक्स्ट्रा चला गया, तो फिर तीन में वापस माइनस कर दूंगा, एक सौ सत्रह आ जाएगा, ठीक है ना। वो आप अपने अपने हिसाब है, आप लोग भी ऐसे ही करते हैं, मुझे पूरी उम्मीद है। हाँ जी देखिएगा ये क्या आ जाएगा मेरे पास में सैंतीस, और मेरे पास में ये आ गया आठ और ये हो गया माइनस अट्ठासी, क्लियर है। और यहाँ पर मेरे पास में आ जाएगा माइनस एक सौ पंद्रह और ये प्लस एक सौ पंद्रह, प्लस एक सौ पंद्रह हो जाएगा ये, क्लियर है जी। तो आइए डी टू की वैल्यू क्या आएगी, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ भैया, आप थोड़ा समझ लीजिएगा इसको। तो अब यहाँ पर मैं क्या डालता हूँ, पहले इसमें मैं डाल देता हूँ पाँच, तो एक सौ बीस, फिर मैं डाल देता हूँ तीस, एक सौ पचास, फिर मैं डाल देता हूँ दो, एक सौ बावन हो गया ये, एक सौ बावन प्लस का एंड माइनस एटी एट, ठीक है। और मेरे पास में डी हो गया। सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो बारह में से आठ गया तो बचेगा क्या, चार, और ये मैं सॉल्व करूंगा तो यहाँ पर मेरे पास में क्या है, चौदह में से आठ गया तो क्या बचेगा, छः, क्लियर। तो कितना आया मेरा, सिक्सटी फोर आया डी टू की वैल्यू। मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जरा, किसी बच्चे को कोई डाउट है तो जरूर आप पूछें इस बात को, क्लियर है।
कोई डाउट किसी बच्चे को? क्लियर है जी? क्या कह रहे हैं सर? वो माइनस थर्टी फोर होगा। हम्म, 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 हम्म। कहाँ की बात कर रहे हैं आप? डी ये आठ अट्ठासी, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह और सैंतीस, पाँच डाल दिया, एक सौ बीस, तीस, एक सौ पचास, एक सौ बावन, माइनस एटी एट, बारह में से आठ गया आपका चार, और आपके पास में चौदह में से आठ गया छः, और ये जीरो आपका हुआ। D one minus thirty four, हाँ सॉरी, हाँ यहाँ तो माइनस थर्टी फोर, क्लियर है जी? माइनस का साइन आएगा। ये क्लियर है आपको? D two, D two clear है आपको? क्लियर है जी? डी टू की वैल्यू क्लियर है? क्या इसी तरीके से आप डी थ्री की वैल्यू निकाल सकते हैं? कैसे निकालोगे डी थ्री की वैल्यू? इस बार आप क्या करोगे, थर्ड कॉलम डिलीट कर दोगे, ठीक है जी। कैसे, जरा देखिएगा। तो पहले तो वन टू माइनस थ्री है, one two and minus three है, ठीक है। और उसके बाद minus four minus five and two, minus four and minus five and two. Third आप डिलीट कर दोगे, इसमें आ रहा हूं अभी, थर्ड आप इसमें डिलीट कर दोगे तो क्या आएगा, राइट वाला ग्यारह उनतालीस एक, ग्यारह उनतालीस और एक, क्लियर है जी। बस थर्ड डिलीट करा, ये आ गया मेरे पास में। और यहाँ पर मैं क्या निकालूंगा, डिटर्मिनेंट्स ऑफ थर्ड निकालूंगा। कहाँ गड़बड़ हुई है फिर? आप कह रहे हैं दिस वन, तो one two minus three minus four और ये eleven thirty nine and one आ गया, minus one two and one आ गया, ठीक है। तो thirty nine one two and one हो गया, तो थर्टी नाइन माइनस टू हो गया, थर्टी सेवन हो गया, ये माइनस का इलेवन हो गया, और इस बार मैं two minus three and two and one लिया, तो मेरे पास में यहाँ पर टू आ गया, और ये मेरे पास में माइनस करता हूँ तो ये प्लस सिक्स आ गया, तो एट आ गया। सॉल्व करेंगे तो माइनस वन हो गया, तो यहाँ पर मेरे पास में टू हो गया, और ये मेरे पास में आ, ओहो गड़बड़ तो यहाँ पर हुई है ना। अच्छा चालीस एक सौ बीस एक सौ सत्रह, ठीक तो है ये। ये माइनस एक सौ पंद्रह यहाँ पर आकर के हो जाएगा प्लस एक सौ पंद्रह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी माइनस का और ये प्लस का सैंतीस, कहाँ गड़बड़ हो रही, हो रही है फिर यहाँ पे? अब देख लेते हैं भैया, एक सौ पंद्रह और सैंतीस ऐड कर करके सात पाँच बारह और एक तीन चार पाँच और एक सौ बावन, वही बात तो लिखी है मैंने, माइनस एटी एट करके देख लेते हैं भैया, बारह में से आठ गया चार, नहीं वही बात आ रही है। एक सौ सत्रह मैंने लिखा तो है बच्चे, दिस वन, अच्छा प्लस एक सौ सत्रह होगा ये, टू एंड माइनस एक सौ सत्रह है ना, तो ये प्लस एक सौ सत्रह हो जाएगा, ये एक सौ उन्नीस हो जाएगा। ना बता ना, ये माइनस तो माइनस करते तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे पास में एक सौ उन्नीस। अब इसको सॉल्व करते हैं अगर हम, कई बार छोटी छोटी गलती दिखती भी नहीं है, तो यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं कि एक सौ बीस में हम अगर, अ, अस्सी डाल देते हैं, दो सौ, दो सौ आठ, दो सौ सात, तो क्या आ गया मेरे पास में सैंतीस माइनस दो सौ सात, क्लियर है? तो इसमें से सात घटा दो तो दो सौ तीस, एक सौ सत्तर, बिल्कुल सही भाई, एक सौ सत्तर, क्लियर है जी। माइनस वन सेवेंटी आ गया मेरे पास में। किसी को कोई डाउट है तो प्लीज़ पूछें। अब आगे आते हैं, हम क्या निकाल रहे थे, डी थ्री। चलिए इसको निकालेंगे हम, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर फिर से हमने मैट्रिक्स कैसे बनाया मालूम पड़ा, पहले हमने क्या करा था, फर्स्ट कॉलम डिलीट करा था, उसकी जगह राइट वाले को रख दिया था, बाकी दो सेम। फिर हमने सेकंड डिलीट करा और राइट वाला रिप्लेस करा वहाँ पे, बाकी दोनों सेम। फिर अब थर्ड वाला डिलीट करा, राइट वाला रिप्लेस करा और बाकी दोनों सेम। तो आइए डी थ्री हम निकाल रहे हैं यहाँ पर, तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ पर हम वन और इस तरीके से minus five two thirty nine and one, ठीक है, एंड माइनस, और ये माइनस फोर मेरा क्या हो जाएगा, प्लस का फोर हो जाएगा, ठीक है जी। और सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो ये पता लगा कैसे प्लस का फोर हुआ, माइनस एंड माइनस फोर लूंगा तो प्लस का फोर हो जाएगा, क्योंकि बीच में माइनस का साइन आता है। मेरी बात समझे, क्लियर है, बात समझे या नहीं समझे? माइनस तो आता ही है ना, तो ये माइनस का फोर ले लिया। चलिए आप करते हैं, तो क्या आएगा मेरे पास में यहाँ पर two and minus three and thirty nine and one, ठीक है जी, क्लियर है। और इसी तरीके से मेरे पास में क्या आएगा, प्लस इलेवन, और इसका मैट्रिक्स जो बनता है two minus three and minus five and two, ठीक है जी। और ये मेरे पास में क्या आता है यहाँ पर, सॉल्व करते हैं तो माइनस का फाइव एंड माइनस आपके पास में चालीस दूनी अस्सी, ये सेवेंटी एट, क्लियर है? ये तो हो गया प्लस का फोर। यहाँ सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा दो और ये माइनस माइनस हो जाएगा मेरे पास में क्या, प्लस हो जाएगा। तो ये मेरे पास में हो जाएगा उनतालीस तिया, तो उनतालीस तिया चालीस तिया एक सौ बीस, वही एक सौ सत्रह यहाँ पर वापस लौट करके आता हुआ, क्लियर है जी। और यहाँ पर देखेंगे हम तो प्लस इलेवन और ये चार और ये मेरा हो जाएगा प्लस एंड माइनस ये हो जाएगा पंद्रह, क्लियर है जी। माइनस बीच में लगाते हैं, दोनों मल्टीप्लाई होकर प्लस हो जाएगा। ये डायरेक्ट मैं कुछ कैलकुलेशन कर रहा हूँ, ये आपको समझना होगा। पिछली क्लासेस देखेंगे तो सबको समझते आ जाएंगे और आप लोग समझ भी अच्छे से रहे हैं। आइए सॉल्व करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरे पास में क्या बचा था, five and minus seventy eight, तो ये मेरे पास में हुआ था माइनस एट्टी थ्री एंड यहाँ पर एक सौ उन्नीस और चार, फोर इंटू एक सौ उन्नीस आ गया। और यहाँ पर मेरे पास में ये आ जाएगा माइनस ग्यारह और माइनस ग्यारह और प्लस ग्यारह मल्टीप्लाई होकर के क्या बन जाएंगे, माइनस एक सौ इक्कीस। क्लियर है जी, बात समझे। अब सॉल्व करते हैं इसको, तो ये माइनस एट्टी थ्री, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम चार से, तो चार निम छत्तीस और तीन चार तीन सात एंड चार एकम चार प्लस का और माइनस का वन ट्वेंटी वन। क्लियर है। सॉल्व करेंगे minus one twenty one and eighty three, ये दोनों आपस में ऐड हो जाएंगे तो चार दो दस और ये दो दो सौ चार। अब हम यहाँ पर चार सौ छिहत्तर में से दो सौ चार कर रहे हैं माइनस, तो मेरे पास में आएगा दो और ये तो मेरे पास में सात का सात ही रहेगा और ये मेरा दो दो सौ बहत्तर रहा मेरे पास में। क्लियर है, टू सेवेंटी टू। तो क्या आया मेरे पास में, डी थ्री। अब अब ठीक कर देते हैं जी आपकी समस्या। अब इसका कनेक्टर कहाँ है, ये रहा, देख लो माइक थक गया लेकिन ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चे हमें क्या करना है यहाँ पर, सबसे पहले आप इनिशियली देखो कि आपने यहाँ पर आ, हाँ किस क्वेश्चन पे थे हम, मैट्रिक्स इनवर्स मेथड, ये तो हमारा हो चुका है, ये हो गया हमारा, हम इस पे थे। और सबसे पहले हमने ए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट्स क्या निकाला था, थर्टी फोर निकाला था, ठीक है। और डी वन क्या निकाला था, माइनस थर्टी फोर निकाला था। आप बताते जाना, आप लिख लो अपने पेज पे, मुझे बता देना, ठीक है ना, कमेंट पे, बार बार मैं आगे पीछे नहीं करूंगा। थर्टी फोर निकाला था और ये मैंने क्या निकाला था, माइनस थर्टी फोर निकाला था, ठीक है, क्लियर है। और यहाँ पर मैंने माइनस एक सौ सत्तर निकाला, और दो सौ बहत्तर निकाला है, ठीक है जी, क्लियर है। तो x की वैल्यू डी वन, तो डी वन मेरे पास में ये रहा और a, तो डी वन क्या है मेरे पास में माइनस थर्टी फोर और आपके पास में ए मैट्रिक्स क्या आया था आपका थर्टी फोर, तो देन x की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, एंड y की वैल्यू ये मैं जो मैट्रिक्स निकाला टू डिवाइडेड बाय वही ओरिजिनल मैट्रिक्स ए, क्लियर है जी। और मेरे पास में ये डी टू कितना आया था मेरे पास में माइनस वन सेवेंटी, ठीक है, और डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा थर्टी फोर, तो ये मेरे पास में आ जाएगा माइनस का पाँच, क्लियर है जी। और इसी तरीके से जेड के लिए मैं थ्री को डिवाइड कर दूंगा उसी ओरिजिनल मैट्रिक्स से, तो कितना आया था मेरा वन सेवेंटी टू और ये मेरे पास में कितना आया थर्टी फोर, क्लियर है जी, समझ में आया या नहीं आया, क्लियर है। तो ये मेरे मुझे जो है आठ पे जाता हूँ नज़र, आठ पे तीस, आठ पे चौबीस, दो चालीस ज़्यादा हो जाएगा, आठ पे यूनिट प्लेस पे दो, तो चार तिया तीन पे नहीं, चार पे नहीं, पाँच पे नहीं, छः पे, किसी पे कट रहा है आपका, कोई बात नहीं, दो अट्ठे सोलह, दो छः बारह, सत्रह। बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? कोई डाउट आपको यहाँ तक, अभी तक अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ आप इस चीज़ को जरूर पूछें। अगर अभी तक किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो आप यहाँ पर अपना कमेंट करें और कमेंट में आप जरूर आप पूछें। क्लियर है? क्लियर है? ओहो, तभी तो नहीं कट रहा था ये। Two seventy two upon thirty four. अब देखेंगे यहाँ पर मेरे पास में यूनिट प्लेस पे दो कैसे आएगा जब मैं इसको आठ से मल्टीप्लाई करूँगा और आठ से करूँगा दो चालीस, ठीक है, ये मेरे पास में क्या आया, आठ आया। क्लियर है? तो मेरे पास में यहाँ पर क्या वैल्यू आई, this one, this one, this one. Clear है? डी थ्री में डाउट है, चलिए मैं डी थ्री रिपीट कर देता हूँ एक बार। सामने देखें जरा, डी थ्री आपका क्या आएगा, कैसे करा मैंने इस बार, मैंने पहले वाले में क्या, क्या करा था मैंने, फर्स्ट कॉलम डिलीट करके राइट वाले रिप्लेस करा था, बाकी दो सेम। सेकंड में क्या करा था मैंने, सेकंड डी टू में सेकंड वाला कॉलम डिलीट करके बाकी दोनों सेम रखा था। अब डी थ्री में क्या करा मैंने, फर्स्ट थर्ड वाला डिलीट करके कि वो रिप्लेस करा, बाकी दोनों सेम। और वैसे ही मैं डिटर्मिनेंट्स जैसे निकालते हैं वो डिटर्मिनेंट्स मैंने वैसे तरीके से कैलकुलेट कर लिया। क्लियर है जी? समझ में आया या नहीं आया बताइए जरा, कोई डाउट?
ये बात करेंगे सीमा जा तुम।
कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए, कोई डाउट? ठीक है जी, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया है। चलिए आप इसको नोट डाउन तो कर ही लेंगे। आप सबसे पहले एक काम करें, अब मैंने आपको जो है यूजिंग मैट्रिक्स इनवर्स मेथड, चलो आप इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। खैर टाइम भी आज हो चुका है, मैं आपको बता देता हूँ, ये क्वेश्चन मैंने आपको सफिशिएंट प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस मैंने प्रोवाइड करवाए हैं।
दोनों मेथड से क्वेश्चन को करने के लिए, और इन सब के मैंने आंसर्स भी आज की क्लासेस में आपको दिए हैं ताकि आप अपने आंसर को मैच कर सको। ठीक है जी, क्लियर है? तो आप नेक्स्ट क्लास में उम्मीद करता हूं कि आप अपनी क्लासेस को अच्छे से कर करके आएंगे और हम एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस को नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे। हम तेजी से आगे बिल्कुल बढ़ रहे हैं, मैट्रिक्स के लास्ट टॉपिक पर हम आ चुके हैं और यहाँ इसके बाद फिर हमारा एक क्वेश्चन आपका जो कंफर्म हो जाएगा पेपर में, ध्यान रखिएगा।